अब आपको दुकान से निकलते हुए देखा तो आप पैंथर टायर लेके जा रही है तो कैसा टायर है यह अच्छा टायर है तो चलने में भी अच्छा है बेहतरीन है तो मेरे गाड़ी में तीनो टायर यही है तो आएक यह मुझे यूज करना मैंने तो मैं यह लेके जा रहा अब दुकान पर फशरी डाहिए जाते हैं पैंथर का टायर लेने के लिए तो असानी से मिल जाता है यह आपको तगो दो गडने पड़ती है नई मिल जाता है असानी से चलने में भी और लोड भी में इसमें टाल रहे हूं फस क्लास माचला चलता है अच्छा ये टायर कितनी देर निकाल देता है आपका पैंथर का तक्रीबन मुझे चार साल तो राम से निकल जाते हैं टायर चूप मुझे कोई मसला नहीं इन टायरों में तो पैंथर का टायर बेस्तरीन है सवारियां बगएरा जब आपने बठाई होती हैं तो आपको लगता है कि रोड ग्रिप माशाला इस टायर को डलवाने से बेतर हो जाती है जी रोड ग्रिप भी इसी अच्छी है तो वैसे भी बेस्तरीन चलता है इसमें कोई प्राब्लम नहीं है अच्छा चलाते वे सिलिप पगेरा तो नहीं होता नहीं जी नहीं बिलकुल ठीक है कोई प्राब्लम नहीं कच्छे में जाओ या पके में कोई प्राब्लम नहीं बिलकुल ठीक है माशाला बाकी कितनी देर से अप पैंथर का इसतमाल कर रहे हैं टायर? कितनी देर हो गई या आपको पैंथर का टायर इसतमाल करते हैं? तक्रीबन मुझे 6-7 साल हो गए तक्रीबन तो यहीं पैंथर SCOTT इसतमाल कर रहा है और बेश्तरी ने पेंथर बहुत शुक्रिया आपका देने का प्रोड हो जब तायर की बात आती है टायर क्षिए बाइज करने की तो आपका या लोक्त वारे नहीं तो पैंथर टायर आपका जो इस्तमाद अपया इस्तमाल आप कर रहे हैं अच्छा गाया टो जब मारकिट से टायर लेने दी जाते हैं पैंथर का से मिल जाता है कोई पीज़ते हैं तो रखशा सही चलता है माशाला गृप रहती है टाइर डलाने के बाद प्लुकु सही रहना है कोई मसला ही नहीं गाँ अच्छा टार रहता है बाकी इसके पैंचर बगएरा के लिए आज से कुछ पताएं के पैंचर बगएरा काम होता है टाइरिया उन चाही चलता रहता है लेकिन अपनी मन्याद दे साबना सही चलता है बहुत शुक्रिया भाइजन मेर भानी थेंक्यू